हेलो गाइस, तो Realme ने अपना Realme Narzo 30 4G और 5G launch कर दिया है। इस वीडियो में हम 4G वाले वेरिएंट के बारे में बात करेंगे, अपना एक ऑनेस्ट ओपिनियन देंगे कि क्या ये फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है, क्या ये आपको बाय करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। और ये हम ऐसा नहीं कि सिर्फ इसी फ़ोन के बारे में अपना जो ओपिनियन है वो दे रहे हैं, हम हर वीडियो में आपको जो भी नया फ़ोन आता है उसके बारे में ओपिनियन देते हैं, चाहे वो किसी भी कंपनी का हो, और इवन हर फ़ोन को कवर करने की कोशिश करते हैं। तो अगर आपको ऐसी टेक वीडियो देखना पसंद है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा पहले और बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको डेली टेक वीडियोज़ देखने के लिए मिलती रहें। सबसे पहली चीज़ हम बात करते हैं इस फ़ोन के डिज़ाइन की। डिज़ाइन क्या है कि हल्का सा एक लंबी सी स्ट्रिप में आपने Realme के बहुत सारे मोबाइल्स में देखा होगा, लंबी सी स्ट्रिप में आपको ट्रिपल कैमरे का डिज़ाइन मिलता है और एक फ्लैश मिलती है, तो वो क्वाड कैमरे का सिंबल सा लगता है एक लंबी स्ट्रिप में। ऐसा नहीं कि यहाँ पर इस बार स्क्वायर सी कर दी गई है, जो एक लंबी स्ट्रिप रखी गई है और नीचे तक वो लंबी स्ट्रिप है, वहाँ पर नार्जो की ब्रांडिंग है, छोटी सी ब्रांडिंग है, बड़ी ब्रांडिंग नहीं है इस बार, ये अच्छी बात है। और इसके अलावा जो फ्रंट साइड है वहाँ पर हमें पंच होल देखने के लिए मिलता है टॉप लेफ्ट कॉर्नर के अंदर। 6.55 इंच की full H D plus I P S L C D display है, जहाँ पर 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है, प्लास्टिक की बॉडी है और सामने कौन सा ग्लास है बताया नहीं गया है। साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है, जाहिर सी बात है I P S L C D में साइड माउंटेड ही लगेगा। इसके अलावा सामने की तरफ जो सेल्फी मिलती है वो 16 मेगापिक्सल की मिलती है और रियर साइड में जो कैमरा कॉम्बिनेशन है आपको लगता होगा अल्ट्रा वाइड दिया होगा, बट नहीं, 4G वाले वेरिएंट में भी अल्ट्रा वाइड नहीं है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है और एक 2 मेगापिक्सल का ब्लैक एंड वाइट कैमरा है और 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस हमें देखने के लिए मिल जाता है। तो कैमरा कॉम्बिनेशन ठीक ठाक है, मतलब इतना अच्छा नहीं है। एक अल्ट्रा वाइड यहाँ पर 8 मेगापिक्सल का जरूर होना चाहिए था। लगभग हर कंपनी 10,000 के आसपास जो भी फ़ोन लॉन्च कर रही है एक 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड तो प्रोवाइड कर ही रही है। तो यहाँ पर ये एक बड़ी कमी लगती है मुझे, यहाँ पर इसको होना चाहिए था। एंड्रॉयड 11 पर लॉन्च हुआ है और Realme UI 2.0 इसके अंदर अवेलेबल है। इसके अलावा इसका जो प्रोसेसर है MediaTek Helio G95 काफ़ी पॉपुलर सा प्रोसेसर हो गया है। ऐसा लगता है कि Realme के पास 15,000 से नीचे और 10,000 से ऊपर कोई भी फ़ोन लॉन्च करना है 4G variant में G95 उठा के दे दो, बेहिचक हो गए। G95 का बहुत स्टॉक है इनके पास, क्योंकि भाई इस समय कंपनी जो है स्मार्टफोन कंपनीज के पास चिप्स की शॉर्टेज चल रही है, बट यहाँ इनके पास कोई शॉर्टेज नहीं है G95 की। लगता है कि एक बार में पूरा भंडार उठा के रख लिया था। और G95 वैसे काफ़ी कैपेबल प्रोसेसर है, बट उसमें हीटिंग की शिकायतें आती रहती हैं, चाहे वो Redmi Note 10S हो चाहे वो Realme 8 हो। और अब यहाँ पर Realme की तरफ से Realme Narzo 30 भी लॉन्च हो गया है। यहाँ पर भी मे बी शायद आपको हीटिंग की प्रॉब्लम देखने के लिए मिले, क्योंकि ये 12 नैनोमीटर पर फैब्रिकेट है, ये इसका एक मेन रीज़न है। कॉर्टेक्स A76 की दो कोर्स मिलती हैं इसके अंदर, बाकी जो छः कोर्स है वो कॉर्टेक्स A55 की हैं। तो यहाँ पर एक 2.05 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक होती हैं, तो बेटर प्रोसेसर है। A76 की कोर्स काफ़ी पावरफुल होती हैं और GPU भी यहाँ पर काफ़ी ठीक ठाक मिल जाता है। आर्म की तरफ से आने वाला Mali G76 MC4, तो GPU भी काफ़ी लाजवाब है, यहाँ पर आपको अच्छी गेमिंग प्रोवाइड कर देगा। गेमिंग के लिहाज से और परफॉर्मेंस के हिसाब से फ़ोन में कमी नहीं है, बस फ़ोन हीट ना करे, ये एक मेन प्रॉब्लम है। 16 मेगापिक्सल की सेल्फी आपको मिलती है इस प्राइस रेंज के अंदर लगभग सारे फ़ोन्स में, that's a good thing.
पाँच हज़ार एम एच की बड़ी बैटरी मिलती है और तीस वाट का चार्जर है। कंपनी क्लेम करती है 26 मिनट में 50 परसेंट बैटरी चार्ज हो जाएगी और 65 परसेंट में 100 परसेंट बैटरी चार्ज हो जाएगी। बात करते हैं प्राइस की, तो Realme Narzo 30 4G का जो प्राइस है वो रखा गया है twelve thousand four hundred ninety nine rupees, जो कि हमारे फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी वाले वेरिएंट के लिए है। रियलमी डॉट कॉम पर और फ्लिपकार्ट पर आपसे उनतीस जून को बाय कर पाएंगे। फर्स्ट सेल है इसकी और फर्स्ट सेल पर पाँच सौ रुपये ऑफ भी मिल रहे हैं। आपको केवल बारह हज़ार रुपये का मिल जाएगा फर्स्ट सेल पर अगर आप बाय करते हैं। तो मेरे ख्याल से फर्स्ट सेल के लिए जी नाइन्टी फाइव बारह हज़ार रुपये में बुरी डील नहीं है। I think it's a good deal. Full H D plus display, ninety hertz वगैरह मिल रहा है आपको, सिक्सटी मेगा पिक्सल की सेल्फी भी मिल रही है जो कि बेस्ट है। तो एक अल्ट्रा वाइड अगर आप मिस कर देते हैं तो वो बाकी सारी चीज़ें आपको काफ़ी ठीक देखने के लिए मिल जाती हैं। I think ये एक अच्छी डील है। आप पहले सेल में अगर इसको बाय करते हैं बारह हज़ार रुपये में आपको अवेलेबल हो जाएगा। That's a great deal, you can buy it and मुझे लगता है कि ये वैल्यू फॉर मनी है, केवल पाँच सौ रुपये ऑफ के साथ में। अगर ये बारह हज़ार पाँच सौ तक का आप बाय कर रहे हैं तो फिर आपको नहीं करना चाहिए। जिसको बाय करना है अपना मन बना लो और पहली सेल में बाय करके छुट्टी करो, आगे आपको बाय करने की कोई ज़रूरत है नहीं। इसके अलावा जो इसका सिक्स जी बी रैम वाला और वन ट्वेंटी जी वाला वेरिएंट है उसका प्राइस रखा गया है fourteen thousand four hundred ninety nine, यानी कि लगभग साढ़े चौदह हज़ार रुपये। और इस पर कोई भी ऑफर नहीं है। फर्स्ट सेल के थ्रू केवल फोर जी बी रैम और सिक्सटी फोर जी बी पर ही ये ऑफर अवेलेबल है। तो ये मेरे ओपिनियन थे, मतलब ठीक ठाक फ़ोन है, मैं वैल्यू फॉर मनी कह दूंगा इसे, ओवर प्राइस हम इसे बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। यहाँ पर बस एक अल्ट्रा वाइड और होता तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा हो सकता था, बट अभी भी ये फ़ोन बुरा नहीं है। ट्वेल्व थाउजेंड में जी नाइन्टी फाइव मिल रहा है, यानी कि आपको चीपेस्ट जी नाइन्टी फाइव वाला फ़ोन मिल रहा है। गेमिंग के लिए भी कोई कंसनट्रेटेड है तो भी बेहिचक होकर इस फ़ोन को आप बाय कर सकते हैं। उम्मीद है गाइस आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ऐसी वीडियोस पाने के लिए। और आने वाले टाइम में आपको इसके कुछ कंपेरिजन भी देखने के लिए मिल जाएंगे। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।